सबसे पहले आप जामिया हिंसा के छह वीडियो को देखिए। पहला वीडियो, इसे जारी किया जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी ने। मकसद था पुलिस की बर्बरता दिखाना। जवाब में पुलिस ने दो वीडियो जारी किए, दूसरा और तीसरा। इन दोनों वीडियो को जारी किया delhi police ने। मकसद था छात्रों के दावों को गलत साबित करना। बात इन तीनों वीडियो पर खत्म नहीं हुई। जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी ने फिर से पुलिस को झूठा साबित करने के लिए एक नया वीडियो जारी किया। थोड़ी देर में delhi police ने दो और वीडियो जारी करके पलटवार किया। जितने वीडियो उतने सवाल, जितने सवाल उतनी उलझती जामिया की लाइब्रेरी की हिंसा की थ्योरी। अपनी अपनी दलील है और अपने अपने दावे।
हिंसा बाहर हुई जामिया के इलाके में, जिसमें कि बसेस जली, पब्लिक प्रॉपर्टी जली, उस हिंसा में जो शामिल लोग थे उन्होंने भागते हुए जब पुलिस ने डिस्पर्स किया तो पुलिस पे पत्थरबाजी करते हुए वो लोग जामिया कैंपस में एंटर कर गए। पुलिस उनको पकड़ने के दौरान जामिया कैंपस में पीछे भागती हुई गई।
हम डोर को अगर बैरिकेड कर रहे हैं डर के, जो कि अपने स्टेटमेंट्स में एन एच आर सी में और एम एच आर डी में स्टूडेंट्स ने क्लियरली बोला है कि हम डर गए थे, हमने डोर बंद करने की कोशिश करी because हमें लग रहा था कि पुलिस अंदर आएगी और हमें मारेगी। किसी भी सेन इंसान का यही रिएक्शन होगा कि वो अपने आप को सेव करने की कोशिश करे।
delhi police के पास वीडियो तो समझ में आता है, लेकिन सवाल यह कि जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी के पास वीडियो कहां से आए? क्या jamia university की ओर से छात्रों को वीडियो मुहैया कराए जा रहे हैं?
हमारी तरफ से कोई भी सीसी कैमरा वो फुटेज यानी उसमें आउट नहीं की गई। आ, हमने किसी को भी यानी फुटेज नहीं दिया है, प्रोवाइड नहीं किया है। अब इन लोगों के पास कहाँ से आया है ये पुलिस और क्राइम ब्रांच जो है इंक्वायरी करे।
इस बीच जामिया हिंसा को लेकर delhi police ने तेरह फरवरी को चार्जशीट दाखिल की है, जिसमें सौ से अधिक गवाहों के बयान शामिल हैं। delhi police की चार्जशीट में शर्जील इमाम का भी नाम है, लेकिन जामिया के किसी भी छात्र को आरोपी नहीं बनाया गया है। पुलिस की जांच अभी खत्म नहीं हुई है, लेकिन दोनों ओर से जारी वीडियो वॉर पर सियासी जोर आजमाइश थम नहीं रही।
लाइब्रेरी में घुस के छात्रों को मारना, छात्राओं को पीटना, ये कौन सा कानून है? या कैसे आप ये सब कुछ करके अपना एक अच्छा चेहरा बना सकते हैं?
जो भी एजेंसीज हैं वो उसमें तफ्तीश करेंगे और जांच करेंगे और कौन रिस्पॉन्सिबल है उसमें कार्रवाई करेंगे।
किस वीडियो में कितनी सच्चाई है और वीडियो का पूरा किस्सा क्या है, इसकी जांच के लिए delhi police ने एस I T बना दी है। उम्मीद है जल्द ही सच सामने आ जाएगा। आज तक ब्यूरो।